हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। क्लास 11th Chemistry में चैप्टर सेकंड चल रहा है, जिसमें आज का टॉपिक है बच्चों रदरफोर्ड के परमाणु का नाभिकीय मॉडल। इसके पहले मैंने रदरफोर्ड का जो प्रकीर्णन संबंधित परमाणु मॉडल बताया था कि भाई स्वर्ण पात्र पर अल्फा कणों की बौछार की तो अधिकांश अल्फा कण बिना विचलन के सीधे चले जाते हैं, यानी निन्यानवे परसेंट जो अल्फा कण है सीधे निकल जाते हैं, जिससे ये निष्कर्ष निकला कि परमाणु का अधिकांश भाग खोखला था। फिर दूसरा नंबर ये देखा कि कुछ अल्फा कण अपने मार्ग से विचलित हो जाते हैं, तब उन्होंने सोचा कि ये जो अल्फा कण धन आवेश है तो कहीं ना कहीं नाभिक पे धन आवेश भाग है जिसके कारण ये विचलित हो जाता है। ठीक है, तीसरा ये था कि बहुत कम अल्फा कण अपने मार्ग से पुनः उसी मार्ग पर वापस आ जाते हैं, मतलब अपने मार्ग पर जाते हैं और टकराकर वापस आ जाते हैं। इसका मतलब ये है कि नाभिक वाला जो भाग है वो दृढ़ है। इन चीजों का पुष्टि हुआ, लेकिन इसी को आगे बढ़ाते हुए रदरफोर्ड ने नाभिकीय मॉडल दे दिया। है वही चीज, दोनों एक ही चीज से निष्कर्ष निकलता है कि भाई नाभिक के बारे में फिर उन्होंने और थोड़ा गहन अध्ययन किया। ठीक है, तब उन्होंने बताया भाई जैसे पुष्टि हो गया कि जो हमारा अल्फा कण टकरा करके वापस आता है, मतलब नाभिक वाला दृढ़ भाग है। पहली बार उन्होंने बताया कि भाई केंद्र में जो दृढ़ भाग है उसे नाभिक कहते हैं। ये नाभिक शब्द जो है रदरफोर्ड के द्वारा ही दिया गया। उन्होंने देखो भाई एक वृत्ताकार, ये लो मैं चित्र बनाता हूं, एक परमाणु ले लिया और उन्होंने ये स्वर्ण पात्र माना। अब इस स्वर्ण पात्र पर अल्फा कणों की बौछार की तो अल्फा कण कुछ सीधे मार्ग पर चले जाते हैं, खत्म कहानी। कुछ अपने मार्ग से विचलित हो गए, ठीक है, अपने मार्ग से क्या हो गए बच्चों, विचलित हो गए, और कुछ टकरा करके वापस आ गए। और जब वापस आ गए तो इसका मतलब ये है कि ये धन आवेश गया है, धन से ही टकराया होगा, वापस आ गया होगा, तो नाभिक वाला भाग वो दृढ़ रहा होगा, इसलिए तो वापस आया। भाई यहां से अल्फा कण, ये अल्फा कण है बच्चों, अल्फा कण जा रहे हैं, ये पूरे के पूरे अल्फा कण है, जा रहे थे अपने मार्ग से भी, ये गया वापस आ गया, ठीक है, ये गया, ये गया, सीधे चला गया। जो सीधा चला गया ये बताता है कि अधिकांश भाग खोखला है। जो विचलित हो गया इसका मतलब ये हमारा अल्फा कण क्या होता है, धनावेशित होता है, अल्फा कण धनावेशित होता है, तो धन से टकराया तो विचलित हो गया। तीसरा जो हमारा जो वापस आ गया बहुत कम, बीस हजार में लगभग कोई एक अल्फा कण वापस आते हैं, इसका मतलब ये भी हुआ कि भाई नाभिक जो है दृढ़ है तभी वो टकराकर वापस आया। तो इस तरीके से केंद्र वाला भाग जो है उसका नाम रदरफोर्ड के द्वारा नाभिक दे दिया गया। क्या दे दिया गया? नाभिक। मतलब ये परमाणु है और बीच वाला नाभिक है। नाभिक का आकार परमाणु से बहुत छोटा है, ये सबसे पहले रदरफोर्ड ने ही बताया था। तो पहला नंबर उन्होंने नाभिकीय मॉडल में ये बताया कि ये जो हमारा नाभिक है, जो नाभिक है तो इस पूरे परमाणु का द्रव्यमान और धनावेश केंद्र पर स्थित होता है, जिसे नाभिक कहते हैं। पहला नंबर तो यही है, नाभिकीय मॉडल में नाभिक से ही संबंधित बताया सब कुछ कि परमाणु का पूरा द्रव्यमान तथा संपूर्ण धनावेश उसके केंद्र पर स्थित होता है, जिसे नाभिक कहते हैं, और पूरे द्रव्यमान की उपस्थिति के कारण नाभिक भारी होता है। इसका घनत्व तो दस घाते चौदह ग्राम सेंटीमीटर यानी प्रति सेंटीमीटर होता है, प्रति सेंटीमीटर क्यूब यानी आयतन में दस घाते चौदह ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर बोल रहा है भाई, घन सेंटीमीटर क्योंकि आयतन में ही लेकर चलेंगे तो दस घाते चौदह ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर इतना इसका द्रव्यमान होता है बच्चों। तो पहला जो नियम है नाभिकीय मॉडल का कि परमाणु का जो समस्त धनावेश और पूरा द्रव्यमान है वो केंद्र पर स्थित होता है। परमाणु का समस्त धनावेश वो क्या होता है बच्चों, केंद्र पर स्थित होता है, जिसे नाभिक कहा गया। और बोला गया कि पूरे द्रव्यमान में उपस्थित के कारण, यानी भाई जो पूरा का पूरा द्रव्यमान है नाभिक में, इस कारण वो नाभिक क्या होता है, भारी है। पूरा का पूरा द्रव्यमान केंद्र में है जिसे नाभिक कहते हैं, और पूरा द्रव्यमान होने के कारण वो भारी है, जिसका घनत्व तो दस घाते चौदह ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर होता है। ठीक, ये चीज हो गया। दूसरे नंबर में उन्होंने बताया कि जो नाभिक है इसका आकार बहुत छोटा होता है, परमाणु के आकार के अपेक्षा इसका आकार बहुत छोटा होता है। यानी नाभिक की जो त्रिज्या है बच्चों दस के घाते माइनस तेरह सेंटीमीटर, ये त्रिज्या है, ये आर है, ये रेडियस की बात किया जा रहा है। या मान लीजिए इसमें हम सौ का भाग देंगे तो मीटर हो जाएगा दस घाते माइनस पंद्रह मीटर, ये नाभिक की त्रिज्या है। ठीक है, अब आप देखना यहां पर मैं आपसे कह दूंगा कि परमाणु का आकार किस कोटि का है, तो दस घाते माइनस दस इस कोटि का है, मतलब इसकी त्रिज्या इतनी होगी। अब आप कहोगे सर ये अधिक तो दिख रहा, नहीं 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 भाई, ध्यान देना, ये मीटर है, ये मीटर है, यदि ये दस घाते माइनस पंद्रह मीटर के कोटि का है तब आकार दस घाते माइनस दस मीटर के कोटि का है। अब आप कहोगे सर ये अधिक है, नहीं ये ऋणात्मक है इसलिए कम है, है ना, और इसका मान अधिक है। तो आकार जो है, आकार की त्रिज्या दस घाते माइनस दस मीटर, परमाणु के आकार की जो कोटि है, जो त्रिज्या है बच्चों दस घाते माइनस दस मीटर, लेकिन वहीं पे नाभिक के आकार की त्रिज्या बहुत छोटा बच्चों, है ना, मतलब दस घाते माइनस पंद्रह मीटर। अब माइनस लगना मतलब जितना घात में माइनस लगते जाएगा उतना वो छोटा होते जाएगा, इतना नोट कर लो आप। तो दूसरे नंबर में लिखना बच्चों आप लोग कि परमाणु के आकार के तुलना में नाभिक का आकार अत्यंत छोटा होता है। यदि त्रिज्या की बात करें तो मीटर में दस घाते माइनस पंद्रह मीटर की कोटि का है बच्चों, तो परमाणु का जो आकार दस घात माइनस दस मीटर कोटि का है, मतलब एक प्रकार से त्रिज्या ही बात की जा रहा है, है ना। यहाँ पे दस घात माइनस पंद्रह है तो और छोटा है दस घात माइनस दस से। और नाभिक के अतिरिक्त शेष भाग क्या होता है, खोखला होता है। नाभिक से ही संबंधित पूरा नियम हम बता रहे हैं ना। नाभिकीय मॉडल कभी कभार एग्जाम में पूछा जाता है। तो पहला तो आपने समझा कि परमाणु का पूरा द्रव्यमान कहाँ रहता है बच्चों, केंद्र पर रहता है, परमाणु के केंद्र पर, धनावेश और द्रव्यमान, इस जिसे हम नाभिक कहते हैं, और इसमें पूरे द्रव्यमान के कारण ये भारी होता है। और इसका घनत्व तो जो होता है बच्चों दस घाते चौदह ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर होता है। दूसरा नंबर ये बताया गया कि जो नाभिक का आकार है परमाणु के आकार से अत्यंत छोटा होता है। नाभिक की त्रिज्या दस घाते माइनस पंद्रह मीटर, जबकि परमाणु की त्रिज्या दस घाते माइनस दस मीटर होता है। तीसरा नंबर ये है बच्चों कि विभिन्न तत्वों के, देखिएगा, विभिन्न तत्वों के परमाणुओं के नाभिक में भिन्न भिन्न नाभिकीय आवेश होता है। नाभिक में उपस्थित आवेश की मात्रा और प्रकृति अलग अलग तत्वों में परिवर्तित होती है। एक ही तत्व के सभी परमाणुओं के नाभिक समान आवेश होता है। कहने का मतलब यह हुआ कि यदि हम दो परमाणु ले लेते हैं तो नाभिक पर आवेश भिन्न भिन्न होगा, बिल्कुल होगा, क्योंकि आप लोगों ने पढ़ा है भाई, है ना, पूरा का पूरा आपने पढ़ा। जैसे हाइड्रोजन है बच्चों, हाइड्रोजन पर एक प्रोटॉन एक इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है। तो यदि हम नाभिक पे बात करें तो यहाँ पर इसका द्रव्यमान एक ही होगा हाइड्रोजन की। यदि हीलियम की बात करते हैं बच्चों तो दो और यहाँ पे चार, दो इलेक्ट्रॉन दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन, तो इसके नाभिक में चार हो गया। तो ये अलग अलग तत्व हैं, इसलिए इनका जो द्रव्यमान है उस पर आवेश अलग अलग है, मतलब धन चार्ज अलग होगा। भाई जितने इलेक्ट्रॉन उतने प्रोटॉन। हीलियम में आपका दो प्रोटॉन दो इलेक्ट्रॉन, तो और हाइड्रोजन में एक ही प्रोटॉन रहता है, तो आवेश अलग अलग होगा। और यदि एक ही तत्व के कई परमाणु हैं तो फिर आवेश समान होता है। चौथा नंबर बहुत ही महत्वपूर्ण है कि नाभिक के चारों ओर ऋणावेशित इलेक्ट्रॉन से घिरा रहता है, मतलब नाभिक जो है चारों ओर ऋणावेशित इलेक्ट्रॉन से घिरा रहता है, जो कि नाभिक के धनावेश को संतुलित करता है। एक प्रकार से उनकी कमियां थी, उन्होंने सिर्फ इतना बता दिया कि नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन पाया जाता है, नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन पाया जाता है, जबकि उन्होंने ये नहीं बता पाया कि इलेक्ट्रॉन एक निश्चित वृत्ताकार पथ पर चक्कर लगाते हैं। उसी को फिर बोर साहब ने बताया कि नाभिक के चारों ओर एक वृत्ताकार पथ पाया जाता है, नाभिक के चारों ओर एक वृत्ताकार पथ पाया जाता है, उस पथ में क्या है, इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं जिसे कक्षा कहते हैं। और सभी कक्षा पे एक निश्चित ऊर्जा संलग्न रहती है, के एल एम एन से दर्शाते हैं, जिसे ऊर्जा कोश या ऊर्जा स्तर कहा जाता है। ये चीज फिर किसने बताया था, बोर साहब ने बताया था। तो ये चौथा पॉइंट है, उन्होंने इतना बता दिया था कि नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन क्या है, पूरा व्यवस्थित रहता है, जो कि नाभिक ही पूरा इलेक्ट्रॉन से घिरा रहता है। और ये तो क्लियर है, उन्होंने ही पाया था कि भाई परमाणु में इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन दोनों हैं। अब प्रोटॉन जो है धनावेश नाभिक में हो गया तो इलेक्ट्रॉन तो बाहर ही होगा, इस चीज को पुष्टि कर दिए थे। साथ में उन्होंने बताया कि इलेक्ट्रॉन स्थिर नहीं होते, उन्होंने ये भी बता दिया कि गति करते हैं, इलेक्ट्रॉन स्थिर नहीं होते बल्कि नाभिक के चारों ओर बाह्य नाभिकीय भाग में उच्च वेग से घूमते रहते हैं। जिस प्रकार सूर्य के चारों ओर ग्रह घूमते हैं, इस प्रकार इलेक्ट्रॉन व नाभिक का ग्रही व्यवस्था होता है तथा इलेक्ट्रॉनों को ग्रही इलेक्ट्रॉन्स भी कहते हैं। मतलब उन्होंने बताया कि जिस प्रकार से सूर्य एक तारा है और उस तारे के चारों ओर ग्रह जैसे बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल ये निश्चित कक्षा में घूमते रहते हैं, तो उन्होंने भी बता दिया कि इलेक्ट्रॉन भी नाभिक के चारों ओर उच्च वेग से घूमते रहते हैं। उन्होंने फिक्स नहीं बताया कि एक निश्चित ऊर्जा स्तर पर घूमते हैं, उन्होंने बताया घूमते हैं। पहले नंबर में तो ये, चौथे नंबर में ये बताया कि नाभिक के चारों इलेक्ट्रॉन, जो नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन से घिरा है, जो कि धनावेश को संतुलित करता है। फिर उन्होंने लिखा कि इलेक्ट्रॉन स्थिर नहीं होते हैं, बल्कि जो नाभिक के चारों ओर वाला खाली भाग है ना, नाभिकीय भाग है, उसमें घूमते रहते हैं। जिस प्रकार से किसी भी तारे के चारों ओर ग्रह घूमता है, जैसे सूर्य के चारों ओर ग्रह घूमते हैं, इसीलिए इन्हें ग्रही इलेक्ट्रॉन्स भी कहा गया। और भाई बताया कि यदि मान लीजिए इलेक्ट्रॉन घूम रहा है तो कहीं भाग ना जाए, इसलिए उन्होंने बता दिया इलेक्ट्रॉन और नाभिक एक दूसरे को वैद्युत आकर्षण बल द्वारा बांधे रहते हैं, नहीं तो इलेक्ट्रॉन कहाँ चला जाएगा, बाहर चला जाएगा। ये उनका था बच्चों रदरफोर्ड के परमाणु का नाभिकीय मॉडल। फिर से एक बार चर्चा कर लेते हैं फटाफट क्रम से। पहला पॉइंट ये था कि जो परमाणु का समस्त द्रव्यमान और धनावेश वो केंद्र पर स्थित होता है, जिसे हम नाभिक कहते हैं। घनत्व यदि पूछ दे दस घाते चौदह ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर। फिर दूसरे नंबर में बताया बच्चों कि परमाणु का आकार लगभग ज्यादा होता है, त्रिज्या बहुत कम होता है, यानी परमाणु के आकार के तुलना में जो त्रिज्या है बच्चों अत्यंत छोटा होता है नाभिक का आकार। भाई परमाणु के आकार के तुलना में नाभिक का आकार अत्यंत छोटा होता है, त्रिज्या आपने देख ही लिया। तीसरे नंबर बताया कि यदि भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु हैं तो उन पर जो नाभिकीय आवेश है अलग अलग होगा, लेकिन एक ही तत्व के परमाणु हैं तो नाभिकीय आवेश समान होगा। फिर उन्होंने बताया कि नाभिक के चारों ऋणावेशित इलेक्ट्रॉन घिरे रहते हैं। भाई नाभिक चारों ओर से इलेक्ट्रॉन से घिरा है, है ना, जो कि धनावेश को संतुलित करता है। फिर बताया पांचवें नंबर पे इलेक्ट्रॉन स्थिर नहीं रहता, उच्च वेग से गति करता रहता है। फिर बता रहा है भैया कि गति तो करता है लेकिन इनमें वैद्युत आकर्षण बल बंधा रहता है, नहीं तो इलेक्ट्रॉन भी क्या हो जाएगा, बाहर चला जाएगा। तो ये छह अभिग्रहित हैं नाभिकीय मॉडल के। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इसे बिल्कुल अच्छे तरीके से तैयार कर लेंगे। और हाँ बच्चों, यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यदि आपको इसका हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो कंटेक्ट नंबर लिख लो आप, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, nine six eight five two nine nine one four nine, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, ये मेरा पर्सनल नंबर है। इस नंबर पर आप कांटेक्ट कर लें, नोट्स ले लें और प्रॉपर रूप से तैयारी करें। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।